नमस्कार, मैं हूं राजेश। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास बातचीत में और मुद्दा में। आज ये मुद्दा इसलिए महत्वपूर्ण है कि दिल्ली में जो जिस जोर शोर से चुनाव प्रचार चल रहा था वो थम गया है। बस अब मतदान की तिथि आगे है और देखना है कि ऊंट किस करवट बैठता है। हालांकि सर्वेक्षण कुछ और कह रहे हैं। इस तमाम ऐसे मसले पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए बीजेपी के वरिष्ठ नेता Dr. Vijay Sonekar Shastri मौजूद हैं, प्रवक्ता हैं और इनकी अच्छी खासी पकड़ है दिल्ली के चुनावी राजनीति में। शास्त्री जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास बातचीत में। सबसे पहले कैसा महसूस कर रहे हैं, चुनाव प्रचार तो अब खत्म हो गया और बहुत बड़े बड़े वादे, बड़ी बड़ी रैलियां, चाहे मोदी जी की हो, चाहे कांग्रेस की हो, चाहे आप पार्टी, केजरीवाल के बड़े बड़े बोल, अब कैसा महसूस कर रही है बीजेपी?
देखिए, हम लोग तो बिल्कुल आश्वस्त हैं और जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी की बात है, हमारे नेता या कार्यकर्ता या पूरी पार्टी ये लगातार दो वर्षों से चुनावी मोड में है और हमारे हर एक कार्यकर्ता से लेकर के नेता का मूड भी बिल्कुल चुनाव में है।
ठीक है,
हमारे कार्यकर्ता या नेता बूथ स्तर तक संपर्क में है और हमारे यहाँ संगठनात्मक ढांचे में बहुत सारे कड़ियाँ हैं, उसमें एक कड़ी है जो आखिरी कड़ी है, जो बूथ के पहले बूथ मैनेजमेंट का जो आखिरी होता है वो पन्ना प्रमुख होता है, यानी मतदाता सूची जो होती है उसका जो पेज होता है उस पेज पर एक पेज पर कितने मतदाता हैं उनका एक प्रमुख हम लोगों ने बना रखा है।
जो सूची जो है उस, उसको पता है।
आज शाम तक चुनाव प्रचार जब समाप्त होगा तो शाम से हम लोगों की प्रक्रियाएं शुरू हो जाएंगी और हमारा पन्ना प्रमुख जो है हर एक मतदाता से लगभग सात आठ किस्म के पत्रक के साथ संपर्क करेगा। इसलिए हम लोग बिल्कुल आश्वस्त हैं, हम चुनाव में हमारी पूर्ण बहुमत प्राप्त हो रही है और आने वाले समय में हमारे पार्टी के मुख्यमंत्री के रूप में किरण बेदी शपथ ग्रहण करेंगी।
किरण बेदी पार्टी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण करेगी, लेकिन मीडिया की जो सर्वे के नतीजे हैं कुछ और कह रहे हैं, क्या आप उससे सहमत नहीं लगते?
देखिए, सर्वे सर्वे होते हैं, एग्जैक्ट और फैक्ट तो नहीं होता है, ये तो माना जाए। अभी कुछ ही दिन पहले, यानी सात आठ महीना पहले जब लोकसभा का चुनाव आया था तो इसी दिल्ली में सर्वे लगातार आप पार्टी को छः सीटें दे रही थी और भारतीय जनता पार्टी को एक सीट दे रही थी, पर हमें तो सभी सीटें प्राप्त हुई।
ठीक है,
इसलिए हम काम करने में विश्वास रखते हैं और पार्टी को सर्वस्पर्शी बनाने में विश्वास रखते हैं। आज दिल्ली की जो वास्तविक समस्या है, हम उसको, उसके प्रति दिल्ली की जनता का जन जागरण कर रहे हैं, उसको हम लोग दिखला रहे हैं।
मौका तो मिला था केजरीवाल जी को, क्यों छोड़ करके चले गए? लगना जूझना चाहिए था, लेकिन जो उन्होंने वादे किए थे इनफैक्ट वो तो झूठे वादे थे, वो तो पूरे होने नहीं थे, इसलिए इनको छोड़ के भागना पड़ा। और मेरा दावा है कि इस बार भी जो इन्होंने झूठे वादे किए हैं, अब कल्पना कीजिए क्या दुनिया में, हिंदुस्तान में प्यार, स्नेह, मोहब्बत या नफरत, इसको छोड़ के कोई चीज़ फ्री दी जा सकती है क्या?
हम्म।
अब ये वादा करते हैं कि हम फ्री देंगे पानी, हम बिजली आधे रेट पर दाम पर देंगे, ये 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 क्या संभव है?
हम्म। दाम पे देंगे, हाँ। हम हम्म।
500 दिल्ली में 500 स्कूल कॉलेज बनाने के लिए गारंटी दे रहे हैं, दिल्ली के पास जगह कितनी है?
हम्म। हम्म।
अरे हमारे पास जितने कॉलेज हैं हम उनको दो शिफ्ट में, तीन शिफ्ट में या उनका एकेडमिक और बेटर करके हम उनको बना सकते हैं।
हम्म।
लेकिन ये 500 कॉलेज, आप सोचिए, ये ऐसे वादे हैं जो बिल्कुल झूठे वादे हैं जिनको पूरा करना मुश्किल है।
शास्त्री जी, ये नहीं लगता है कि आप लोगों ने एक छोटा सा दिल्ली राज्य था, उतना बड़ा तवज्जो नहीं देना था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक अपना अलग छवि थी, विकास का एक रथ लेके आप लोग चल रहे थे देश भर में, लेकिन दिल्ली में वो रथ कहीं ना कहीं अटकता हुआ दिख रहा है, क्योंकि आपने आप लोगों ने ज़रूरत से ज़्यादा उसको तवज्जो दे दी दिल्ली की राजनीति को, और कहीं ना कहीं फंसे हुए महसूस कर रहे हैं आप लोग इस राजनीति में। आपने पूरी ताकत झोंक दी है, सारे क्षेत्र के बीजेपी के बड़े बड़े नेता दिन भर हैं, सांसद आ गए हैं, मुख्यमंत्री घूम रहे हैं, सब कुछ। इतनी तवज्जो, इतना तवज्जो, इतना अहमियत क्यों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए दिल्ली?
देखिए, ऐसी बात नहीं है। आप झारखंड को देख लें, झारखंड में तिरासी सीटें थीं, वहाँ पर प्रधानमंत्री के कार्यक्रम लगे थे।
हम्म।
इसी प्रकार अन्य जगहों पर भी, हरियाणा में कितनी सीटें हैं, वहाँ पर भी प्रधानमंत्री के कार्यक्रम लगे थे। कार्यक्रम तो लगते ही हैं, हमारे मिनिस्टर्स हैं वो लगते ही हैं। महाराष्ट्र में जितने लोग लगे थे उससे बहुत कम लोग आज दिल्ली में हैं। लेकिन है क्या कि दिल्ली तो दिल्ली है, देश का दिल है, और यह चुनाव एक स्टेटस के लिए भी होता है।
हम्म। हम्म।
और ख़ास तौर से दिल्ली में तो जो दिल्ली का स्वरूप है, इस स्वरूप का लाभ तो पूरे देश को होता है, केवल दिल्ली को थोड़ी नहीं होता है।
हम्म।
इसलिए दिल्ली का चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है और ऐसे चुनाव चुनाव होता है, उसमें हमारे सारे कार्यकर्ता इंक्लूडेड नेता, मिनिस्टर्स, सब लोग लगे हैं और चुनाव के समय कोई कमी नहीं छोड़ी जाती है, जैसा कि सब लोग करते हैं।
बाकी लोग कह रहे हैं कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा हम दिलाएंगे, आपकी केंद्र में सरकार है, आपको दिक्कत होगी अगर विपक्ष मांगेगा तो आप उसको, लेकिन जब आपकी सरकार बनेगी यहाँ तो आप इस मामले को कैसे देखेंगे फिर? आप चाहते हैं कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा मिले?
देखिए, हमारी पार्टी का यह एक सोच रहा है कि दिल्ली को सशक्त राज्य के रूप में देखा जाए और पूर्ण राज्य का इसे दर्जा मिले।
हम्म। हम्म। मिले।
तो ऐसे में हम कहाँ इससे असहमत हैं?
हम्म। हम्म।
हम तो चाहते हैं और होगा भी। हमारी सरकार आ रही है और दिल्ली के बारे में हमारे जो भी कमिटमेंट है, चाहे पूर्व में हमने कमिटमेंट किया है, चाहे आज हम लोग डॉक्यूमेंट विजन के रूप में दिए हैं, हम सबका पालन करेंगे।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
सबके आधार पर दिल्ली का एक विराट और विस्तृत और एक सॉलिड ठोस स्वरूप हम लोग देश के सामने रखेंगे।
हम्म। रखेंगे। और क्या क्या बीजेपी चाहती है? लेकिन हमें लगता है कि केंद्र शासित प्रदेश का एक रुतबा पहले था, फिर राज्य बना और आपकी सरकार यहाँ है, ये होम मिनिस्ट्री के अंदर स्टेट आता है और ऐसा स्टेट अगर बार बार इस तरह की डिमांड करे तो एक राजधानी को चला पाना दिल्ली में मुश्किल होगा। तो इसलिए जो भी सरकार केंद्र में रहती है वो नहीं चाहती है कि इसे पूर्ण राज्य का दर्जा मिले।